हलो दोस्तों ओर यूटूब चैनल बिगड़ जो एजी केश्टम में आप सभी का स्वागत हैं दोस्तों बिनादेरी के स्टार्ट करते हैं आज मैध के क्यूश्चनों से तो मैध का पहला क्यूश्चन है A तथा B एक कारी को करमिंशे 7 दिन तथा 8 दिनों में समाप्त करता है यदि दोनों 1 जोड़ कर 1 दिन कायर करें तो कायर कतीने दिन में समाप्त हो जाएगा जबकि 1 काम को आराप करता है जिसमें आपको बराबर में क्या होगा वो दे रखा है तो sûr 8U dus 2469 बराबर क्या होगा दो संक्या होगा गोडम फल Y upon X है यदि इन में से 1 संक्या X upon Y आपार हो तो दोसरी संक्या क्या होगी नए क्योशन है 6 से विवक्त होने वाली 3 Sank अंकिया कुल कितनी संक्या है नए क्योशन है निम लेकत में से अबरोई क्रम में कौन सी संग्या है अगला क्यूशन है 1.75 9.6 तदर साथ का मैत्तम समावरत क्या होगा नएक क्यूशन है एक विकती ने 100 रुपे अपने मित्रों में बरावर बाटे यदि उसके मित्र 5 रुपे अधिक होते तो परते को एक एक रुपे कम मिलता उसके कितने मित्रित है नएक क्यूशन है एक नाव एक निश्चित बिंदू तक 15 किलोमेटर प्रती गंटे की चाल से जाती है तदा 10 किलोमेटर प्रती गंटे की चाल से वापिस प्रारंबिक बिंदू पर लोट आती है यदि पूरी यात्रा में नाव की औस चाल कितनी होगी आपको असाचाल बतानी है किलोमेटर पर गंटे में नए क्यूशन है कमला का विवाद 6 वर्ट पूर हुआ उसकी वर्तमान आयू उसके विवाद के समय की आयू से 5 वटा 4 गुणी है कमला के पुत्र की आयू उसकी आयू का 1 वटा 10 है उसके पुत्र की वरतमान आयू क्या है नएक क्यूशन है जिसमें आपको बताना है अगला पद क्या होगा आपको संक्या दे रखे एक, तीन, आठ, चब्वीस, एक सुच है उसके बाद का पद बताना है आपको ऐसे अगला क्यूशन है जिसमें आपको देरखा है 19, 40, 21 उसके नीचे लिखा है 35 एक खाली जगे मतलब आपको बतानी है value हो और 40 नेक question है आपको एक चूज करना है जो तीन से अलग है यह reasoning के सवाल है कुछ जो आगए अप जीके की question देख लेते हैं जीके की question है 15, 27 में हर्याणा में किस इस्तान पर बावर और ब्रैमलोती के बीच प्रसित दीजी दुआ नेक question है आदुनिक हर्याणा राज का निर्मन कब किया गया था नेक question है तिलिया नामक परियाटन इस्ताल हर्याणा की किस चले में इस्तित है नेक इसके लिए आपको नेक्ट वीडियो अप्लोड कर देंगे तो इसके लिए आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लिजी और कर लिए जिससे आपको हल वीडियो का अप्डेट टाइम से मिलती रहे तो आप इन क्यूशनों को याद कर ले आपके एक्जाम में ये जो आगामी एक्जाम है उनमें इनमें से क्यूशन आ सकता है थैंक यू